Good morning everyone, welcome to civil services study. ये प्रैक्टिस सेट नंबर है 133 और ये टेस्ट सीरीज चल रही है UPPSC RO/ARO के लिए। इंपॉर्टेंट है सारे प्रश्न। कल टेस्ट नंबर 131 और 132 में हमने प्रैक्टिस की थी मॉडर्न हिस्ट्री की और प्रैक्टिस की थी इंडियन पॉलिटी की। इसमें हम प्रैक्टिस करेंगे एनवायरनमेंट इकोलॉजी, पर्यावरण और पारिस्थितिकी के प्रश्नों पर। तो इम्पोर्टेंट है सारे के सारे, ठीक है। हर दिन सब्जेक्ट वाइज प्रैक्टिस होगी, तो किसी भी वीडियोस को मिस मत करना। और इस टेस्ट सीरीज़ की फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर उस पर कॉल या व्हाट्सअप करके पेड ग्रुप से जुड़कर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए प्रश्न सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कोई भेड़ चाल नहीं है, डेफिनेटली है, एग्ज़ाम में आएँगे ही आएँगे, ठीक है। जो लोग जुड़े हैं इस चैनल से उनको पता होगा कि सीधे सीधे प्रश्न मिलते हैं, एक्सप्लेनेशन से मिलते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है, स्तनधारियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। स्तनधारी कौन? मैमल, यानी जिसमें फोर चैम्बर्ड हृदय पाया जाता है। और ये यूपीपीएससी में ही पूछा गया था प्रश्न, स्तनधारियों में कितने कोष्ठ वाला हृदय होता है? तो फोर चैम्बर्ड। तो स्तनधारियों से रिलेटेड ही पहला प्रश्न है। ये असमतापी यानी कोल्ड ब्लडेड होते हैं और इनके फेफड़े अधिक विकसित होते हैं। देखिए स्तनधारी यानी कौन हो गया? मानव भी एक स्तनधारी है, नील व्हेल, ठीक है, गाय हो गया, खरगोश हो गया, ये सारे के सारे स्तनधारी हैं, बाघ हो गया। तो ये समतापी प्राणी है, असमतापी नहीं है। वार्म ब्लडेड, मानव एक वार्म ब्लडेड प्राणी है और हमारे जो फेफड़े हैं वो बिल्कुल अधिक विकसित हैं। दूसरा वाला स्टेटमेंट सही है, पहला वाला इनकरेक्ट। तो स्तनधारियों के शरीर पर होते हैं बाल, नाखून और क्रेटिन के बने सींग, ठीक है। तो क्रेटिन के बने सींग होते हैं किसके? गाय, बैल, बकरी, ये भी तो स्तनधारी है। नाखून है मानव में, बाल है मानव में। देखिए स्तनधारियों में अन्य जंतुओं की अपेक्षा अधिक जटिल मस्तिष्क और तंत्रिका तंत्र पाया जाता है और ये प्रायः समतापी होते हैं यानी वार्म ब्लडेड, और इनके फेफड़े अधिक विकसित होते हैं। तो दूसरा वाला स्टेटमेंट करेक्ट है। जो लंबे जीवन काल में श्वसन के लिए अत्यधिक सहायक होते हैं। तो पहला वाला है स्टेटमेंट इनकरेक्ट, दूसरा वाला है करेक्ट। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। आर्थ्रोपोडा समूह के अंतर्गत शामिल नहीं है इनमें से कौन? आर्थ्रोपोडा सबसे बड़ा समूह है और इसमें शामिल है झींगा, केकड़ा, तिलचट्टा। जो किसमें शामिल नहीं है?
तो ऑर्थोपोडा अकशेरुकी जंतु हैं और ऑर्थोपोडा समूह की प्रजातियों की जो संख्या है वो पृथ्वी पर सबसे अधिक है। इनका जो शरीर है वो पेट, वक्ष और सिर में बटा रहता है। ये प्राय एकलिंगी होते हैं और कीट भी इसी प्रजाति में आते हैं ऑर्थोपोडा में। फॉर एग्जाम्पल तिलचट्टा, झींगा, मक्खी, केकड़ा, ये इसी प्रजाति के जंतु है। लेकिन जोक जो है वो एनेलिडा समूह का जीव है, जिसका है केचुआ। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आइए, निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है? जंगली गधा भारतीय मरुस्थल क्षेत्र का प्रमुख जंतु है। आईयूसीएन वर्गीकरण के अनुसार जंगली गधे को संकटग्रस्त यानी इंडेंजर्ड श्रेणी में रखा गया है और यह केवल पश्चिमी भारत और अफगानिस्तान में पाया जाता है। ये सारे के सारे स्टेटमेंट सही है, मतलब कोई भी इनकरेक्ट नहीं है इसमें। देखिए एक तो इनकरेक्ट है पक्का, कौन सा है वो? जंगली गधा भारतीय मरुस्थल क्षेत्र का प्रमुख जंतु है, सही है। और आईयूसीएन की रेड लिस्ट में एंडेंजर्ड है, संकटग्रस्त है और यह केवल पश्चिमी भारत और अफगानिस्तान में पाया जाता है। देखिए पश्चिमी भारत में है ये, पश्चिमी भारत में है, पाकिस्तान में, ईरान में, लेकिन अफगानिस्तान में नहीं है। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया इसमें ये वाला, और यही अपना आंसर होगा फिर। देखिए जंगली गधा भारतीय मरुस्थल क्षेत्र का प्रमुख जंतु है। ये पश्चिमी भारत के साथ साथ दक्षिणी पाकिस्तान और दक्षिण पूर्वी ईरान क्षेत्र में पाए जाते हैं, ना कि अफगानिस्तान में। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इंडेंजर्ड है जंगली गधा। ये पर्यावरण और पारिस्थितिकी के सभी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जिनके पूछे जाने की संभावना बहुत बहुत ही ज़्यादा है। ठीक है, स्टेट पीसीएस में, यहाँ तक कि यूपीएससी सिविल सेवा में भी किसी प्रजाति को गंभीर रूप से संकटग्रस्त यानी क्रिटिकली इंडेंजर्ड श्रेणी में रखना है तो उस प्रजाति की जनसंख्या में दस वर्षों में कितने प्रतिशत की कमी होनी चाहिए? सत्तर प्रतिशत से अधिक, पचास प्रतिशत से अधिक, नब्बे प्रतिशत से अधिक या पच्चीस प्रतिशत से अधिक। गंभीर रूप से संकटग्रस्त श्रेणी अगर संरक्षण नहीं दिया गया तो सीधे विलुप्त है जीव। पच्चीस प्रतिशत तो बहुत कम है, पचास प्रतिशत से भी ऊपर होगा। ये है नब्बे प्रतिशत से अधिक, और यहीं केवल इंडेंजर्ड की बात करें तो सत्तर प्रतिशत। तो आंसर क्या है? सी। देखिए जब प्रजातियों का उनके आवास से विलुप्त होने का गंभीर खतरा बना हुआ हो तो उन्हें गंभीर रूप से संकटग्रस्त श्रेणी में रखा जाता है, यानी क्रिटिकली इंडेंजर्ड श्रेणी में। और किसी प्रजाति को क्रिटिकली इंडेंजर्ड श्रेणी में रखने के लिए उस प्रजाति की जनसंख्या दस वर्षों में नब्बे प्रतिशत से कम होनी चाहिए। ठीक है, नब्बे प्रतिशत से अधिक होनी चाहिए। क्लियर? क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। इंपॉर्टेंट है सस्टेनेबल डेवलपमेंट, सतत विकास। यूपीपीसीएस में अभी सतत विकास के ऊपर तीन सवाल पूछे गए थे, दो तो डेफिनेशन से ही थे, एक था एजेंडा ट्वेंटी वन को लेकर जो कई बार सीरीज में कराया मैंने वो प्रश्न।
तो पहला स्टेटमेंट है सतत विकास से। सतत विकास समाज, पर्यावरण तथा अर्थव्यवस्था का संतुलित एकीकरण है और सतत विकास की आधुनिक संकल्पना द ब्रंटलैंड रिपोर्ट हमारा साझा भविष्य से प्राप्त की गई है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है सेकंड वाली लाइन और दोनों के दोनों करेक्ट हैं, सी है इसका आंसर। देखिए सतत विकास यानी एक ऐसा विकास जो आने वाली पीढ़ियों के हितों से समझौता किए बिना वर्तमान पीढ़ी की आवश्यकता को पूरा करता है। दूसरे शब्दों में कहें तो सतत विकास समाज, पर्यावरण और अर्थव्यवस्था का संतुलित एकीकरण है। पहला स्टेटमेंट करेक्ट। सतत विकास की संकल्पना का वास्तविक विकास उन्नीस सौ सतासी में हमारा साझा भविष्य नामक रिपोर्ट, जिसे द ब्रंटलैंड रिपोर्ट के नाम से जाना जाता है, के आने के बाद से इस शब्द का व्यापक रूप से प्रयोग किया जाने लगा। तो दूसरा स्टेटमेंट भी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर अजय, निम्नलिखित में से सतत विकास के उद्देश्य क्या हैं? सस्टेनेबल डेवलपमेंट के क्या उद्देश्य हैं? गरीबी निवारण, सतत आजीविका, प्राकृतिक और मानव निर्मित संसाधनों का संरक्षण करना, नवीकरणीय संसाधनों पर निर्भरता और अक्षय ऊर्जा। सस्टेनेबल डेवलपमेंट के तीनों के तीनों उद्देश्य सही हैं, डी है इसका आंसर। देखिए इस पृथ्वी पर मानव का अस्तित्व तब तक ही है जब तक बायोडाइवर्सिटी है, यानी जब तक पशु पक्षी, पेड़ पौधे या अन्य शब्दों में कहें तो जैव विविधता विद्यमान है। स्वतंत्र रूप से मानव का कोई अस्तित्व नहीं है। इसलिए सतत विकास की अवधारणा को अपनाते हुए निम्नलिखित उद्देश्य निर्धारित किए गए। कौन-कौन से? गरीबी निवारण एवं सतत विकास, पर्यावरण अनुकूल मानव मानवीय गतिविधियां, प्राकृतिक और मानव निर्मित संसाधनों का संरक्षण, उत्पादन अवसरों का विकास, नवीकरणीय संसाधनों पर निर्भरता और ऊर्जा दक्षता। तो सारे के सारे करेक्ट हैं, D answer. Question number seven पर अजय, निम्नलिखित में से कौन सा सतत विकास का मूलभूत विचार नहीं है? कौन सा नहीं है इसमें? Which of the following is not a basic idea of sustainable development? Renewability यानी नवीकरणीयता, और है आर्थिक प्रतिबद्धता, अनुकूलनशीलता, संस्थागत प्रतिबद्धता। इस तरह के प्रश्न पीसीएस में भी देखने को मिलते हैं और RO/ARO में भी। सतत विकास का मूलभूत विचार इसमें नवीकरणीयता तो है, ठीक है, अनुकूलनशीलता एडेप्टेबिलिटी ये भी है, संस्थागत प्रतिबद्धता ये भी है, ठीक है, इंस्टीट्यूशनल कमिटमेंट, लेकिन नहीं है तो क्या आर्थिक प्रतिबद्धता, इकोनॉमिक कमिटमेंट ये नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
देखिए, सतत विकास के मूलभूत विचार जो है निम्नलिखित हैं और वो हैं नवीकरणीयता, प्रतिस्थापन, अंतर्निर्भरता, अनुकूलनशीलता, संस्थागत प्रतिबद्धता। नवीकरणीयता, प्रतिस्थापन, अंतर्निर्भरता, अनुकूलनशीलता और संस्थागत प्रतिबद्धता। लेकिन आर्थिक प्रतिबद्धता इसके अंतर्गत शामिल नहीं है, ठीक है। Financial commitment is not covered under this. चलिए क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। भारत सरकार द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन का निर्माण किस सम्मेलन के अंतर्गत हुआ? प्रश्न इंपॉर्टेंट है ये। 2015 की बात याद हो तो आपको, भारत और फ्रांस, और यह है पेरिस सम्मेलन। देखिए, नवीकरणीय स्रोतों पर अपनी निर्भरता बढ़ाने के लिए वर्ष 2015 में कोप 21 में पेरिस सम्मेलन के दौरान भारत एवं फ्रांस के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की शुरुआत हुई थी। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। सतत विकास यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट हेतु भारत के प्रयास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। भारत ने संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन पर अभी हस्ताक्षर नहीं किए हैं। क्यों नहीं किया भाई? राष्ट्रीय पर्यावरण नीति 2006 स्वच्छ पर्यावरण के प्रति भारत की प्रतिबद्धता को दर्शाती है, बिल्कुल दर्शाती है। और भारत ने हस्ताक्षर कर दिए हैं, गलत है पहला स्टेटमेंट, बहुत पहले कर दिए थे। देखिए, भारत ने जलवायु परिवर्तन संबंधी संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन पर हस्ताक्षर के साथ ही उन्नीस सौ चौरानवे में जैव विविधता अभिसमय पर भी हस्ताक्षर किए हैं। तो पहला स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि भारत सतत विकास को बढ़ावा देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय समझौतों समझौतों एवं अभिसमयों का अनुपालन करने के लिए कभी पीछे नहीं हटा। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। तीन स्टेटमेंट वाला यह प्रश्न बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। एजेंडा 21 को पृथ्वी सम्मेलन, पृथ्वी शिखर सम्मेलन के दौरान अपनाया गया था। एजेंडा 21 सतत विकास हेतु वैश्विक कार्य योजना है और पर्यावरण एवं विकास संबंधी रियो घोषणा पत्र पर पृथ्वी शिखर सम्मेलन के दौरान सहमति बनी थी। ये प्रश्न मैंने पहले भी टेस्ट सीरीज में कई बार कराया होगा और एजेंडा 21 को लेकर यूपीपीसीएस ने इस बार प्रश्न भी कर दिया। वैसे तो यह प्रश्न यूपीएससी सिविल सेवा में भी पूछा गया है, ठीक है, यानी प्रीवियस ईयर का ही प्रश्न है। तो जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन बुकलेट की जो लोग प्रैक्टिस करते हैं तो उनको तो पता ही होगा, जो नहीं करते हैं केवल इसी चैनल से जुड़े हैं तो उनको हेल्प होगी एग्जाम में। तो फिलहाल ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं, तो डी है इसका आंसर। तो सारे के सारे सही हैं तो एक्सप्लेनेशन की आवश्यकता है नहीं, ठीक है। एक बार और फिर लें फिर। एजेंडा 21 को पृथ्वी शिखर सम्मेलन के दौरान अपनाया गया था। एजेंडा 21 सतत विकास हेतु वैश्विक कार्य योजना है और पर्यावरण एवं विकास संबंधी रियो घोषणा पत्र पर पृथ्वी शिखर सम्मेलन के दौरान सहमति बनी। तो सारे के सारे करेक्ट।
चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। भारत में पारिस्थितिकी का जनक किसे कहा जाता है? Doctor M S Swaminathan, Ramdev Mishra को, जगदीश चंद्र बसु को, डी वर्गीज कुरियन। ये तो दुग्ध क्रांति के जनक हैं और हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन हो गए। ठीक है, पौधों में भी जीवन है, जगदीश चंद्र बसु ने सबसे पहले, और पारिस्थितिकी का जनक भारत में है Ramdev Mishra, option number B. तो रामदेव मिश्रा को भारत में पारिस्थितिकी का जनक कहा जाता है, याद रखिएगा इसको। ये बड़ा ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर बारह, पारिस्थितिकी पदानुक्रम आकार और जटिलता में वृद्धि के साथ निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? देखिए सबसे पहले तो जीव ही आएगा और सभी में कॉमन भी है जीव। जीव के बाद क्या आएगा? जीव के बाद सीधा जैविक समुदाय बन जाएगा या प्रजाति? देखिए जीव, ठीक है, फिर बनेगी प्रजाति। प्रजाति के बाद क्या बनेगा? पहला तो एलिमिनेट हो गया, प्रजाति के बाद बनेगा जैविक समुदाय, जो कि तीनों में कॉमन है। ठीक है, जैविक समुदाय के बाद क्या बनेगा? जैव जीव मंडल बन जाएगा। जीव मंडल तो सबसे लास्ट में होना चाहिए। ठीक है, जैविक समुदाय के बाद बनेगा पारिस्थितिकी तंत्र, पारिस्थितिकी तंत्र के बाद बायोम बनेगा और सबसे विस्तृत है जीव मंडल। ठीक है, जीव मंडल में जल मंडल, स्थल मंडल, वायुमंडल, सारे मंडल आएंगे, तो बी है इसका आंसर। देखिए पारिस्थितिक पदानुक्रम आकार और जटिलता में वृद्धि के साथ निम्न क्रम का अनुसरण करता है, और वो क्रम है सबसे पहले जीव, उसके बाद बनेगी प्रजाति, यानी उस जीव की जनसंख्या बढ़ेगी, उनका जैविक समुदाय बनेगा, पारिस्थितिक तंत्र बनेगा, बायोम बनाएंगे और अंत में बनाएंगे जीव मंडल। क्लियर? क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा किसी पारिस्थितिक तंत्र का जैविक घटक नहीं है? ये इंपॉर्टेंट है। किसी पारिस्थितिक तंत्र के दो प्रकार के घटक होते हैं, उसमें जैविक घटक, अजैविक घटक। जैविक को बोलेंगे बायोटिक कंपोनेंट और अबायोटिक कंपोनेंट अजैविक घटक को। तो जैविक घटक कौन कौन से इसमें? एक तरह से जिसमें जीवन है वो जैविक घटक हो गया, यानी पौधों में भी तो जीवन है तो वो जैविक घटक है। पौधों को खाने वाले कौन? कंज्यूमर यानी प्राथमिक उपभोक्ता, उनमें भी जीवन। प्राथमिक उपभोक्ता को द्वितीयक उपभोक्ता खाएगा उसमें भी जीवन, द्वितीयक को तृतीयक उपभोक्ता खाएगा उसमें भी जीवन। और जब ये सड़ गल जाएंगे या मर जाएंगे तो इन्हें सड़े गले, इन सड़े गले पदार्थों को खाद बना देगा अपघटक। ठीक है, तो ये भी जो है जैविक घटक हो गया। वो अपघटक कौन होते हैं? सूक्ष्मजीवी, जो मिट्टी में सूक्ष्मजीवी हैं वो, जीवाणु, ठीक है, कवक, ये सब अपघटक हैं। तो जी रहे हैं, जीवन है ना उनमें भी, तो जैविक घटक हो गए वो। तापमान हो गया, प्रकाश हो गया, नाइट्रोजन, ये सब अजैविक घटक हैं।
तो ये इंपॉर्टेंट तालिका है, देखिए जैविक घटकों में होते हैं उत्पादक। उत्पादक कौन? जो सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में भोजन बनाएगा, पौधा, पेड़ पौधे, हरे पेड़ पौधे, इनको खाएगा कौन? उपभोक्ता, ठीक है। और जब ये दोनों मर जाएंगे तो इनको खाद बना देगा अपघटक। बाकी अजैविक घटकों की बात करें तो तापमान है, मिट्टी है, पानी, हवा है, प्रकाश जैसी जलवायु परिस्थितियां शामिल हैं। अकार्बनिक और कार्बनिक पदार्थ जैसे कि nitrogen, phosphorus, sulphur, carbohydrate, protein, lipid, ये भी सब अजैविक घटक ही हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। यह सभी पारिस्थितिक तंत्रों का कुल योग है, इनमें से किसी एक की बात हो रही है। इसे पृथ्वी पर जीवन के क्षेत्र के रूप में भी जाना जाता है और इसमें सभी जीवित जीव, उनके संबंध और वातावरण, ठीक है, जलमंडल और स्थलमंडल के तत्वों के साथ बातचीत शामिल है। किसकी बात हो रही है? बायोम की, समुदाय की, सहभोजिता की या बायोस्फीयर की? देखिए सहभोजिता, सहजीविता, परजीविता, ये सब कराई थी मैंने कुछ दिन पहले टेस्ट में जब पीसीएस की तैयारी कर रहे थे तो हम। सहभोजिता तो वो होती है जैसे कि इसमें जो है एक प्रजाति को लाभ होता है और दूसरी को ना लाभ होता है ना हानि होती है। इसका आंसर यहाँ पर है बायोस्फीयर, ठीक है, बायोस्फीयर है ये। तो देखिए बायोस्फीयर जो है वो यह सभी पारिस्थितिक तंत्र का कुल योग है और इसे पृथ्वी पर जीवन के क्षेत्र के रूप में भी जाना जाता है। इसमें जीवित सभी जीवित जीव, उनके संबंध और वातावरण, जलमंडल, स्थलमंडल के तत्वों के बीच बातचीत शामिल है, तो भी करेक्ट हो गया। वायोम की बात करें तो एक बड़े भौगोलिक क्षेत्र में मौजूद समुदाय है वायोम। समुदाय की बात करें तो एक क्षेत्र में रहने वाली विभिन्न विभिन्न प्रजातियों का पारस्परिक समूह, इसमें पौधे, जानवर और सूक्ष्म जीव शामिल हैं। सहभोजिता की बात करें तो एक प्रजाति को लाभ होता है और दूसरी प्रजाति को ना लाभ होता है, ना हानि होती है और ना ही नुकसान होता है। उदाहरण के लिए मवेशी बगुला, ठीक है, जैसे एक भैंस के ऊपर बगुला बैठा है तो क्या कर रहा है वो, टिक टिक कर रहा है उसको, ठीक है, यानी उसकी वो शरीर पर जो जूं जहाँ है छोटी मोटी उसको खा लेगा, ठीक है, या फिर एक तरह से वो मसाज कर रहा है उसकी। तो ये सहभोजिता का एग्जाम्पल है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन आंतरिक वसा ऑक्सीकरण द्वारा पानी की आवश्यकता को पूरा करता है? ये प्रश्न यूपीपीसीएस पहले कर चुकी है, पूछने का तरीका दूसरा था। आंतरिक वसा ऑक्सीकरण के द्वारा पानी की आवश्यकता को पूरा करता है कंगारू चूहा, ठीक है, kangaroo rat, option number B है इसका आंसर। और कंगारू चूहा क्यों बोलते हैं इसको? क्योंकि कंगारू की तरह उछलता है।
तो देखिए कंगारू चूहा जो है वो एक एग्जाम्पल है एडेप्टेबिलिटी का, अनुकूलन का। अनुकूलन जीव का एक गुण है जो जीव को अपने आवास में जीवित रहने और प्रजनन करने में जो है सक्षम बनाता है। फॉर एग्जाम्पल कंगारू चूहा। कंगारू चूहा अपने मूत्र को संकेंद्रित करके पानी की कमी को दूर करने में सक्षम होता है और यह आंतरिक वसा के ऑक्सीकरण के द्वारा पानी की कमी को पूरा कर लेता है। चलिए, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट है प्रश्न, इनके पूछे जाने की संभावना बहुत बहुत ही ज़्यादा है और पूछे ही जाते हैं ये प्रश्न, तो इन सभी की प्रैक्टिस कर लीजिएगा। डेली फॉलो करते रहिए सीरीज़ को, बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है ये। सीधे सीधे प्रश्न एग्जाम में मिलेंगे, जिस दिन एग्ज़ाम होगा आप खुद ही देखोगे, तो इग्नोर ना करना किसी भी टेस्ट को। धन्यवाद।